अस्सलाम अलेकुम वक्त तर्मीमी बिल के लिए इमेल भेजने के लिए दो दिन का हमको वक्त मिला है तो इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ किस तरह से आप एक नया इमेल आइडी क्रियेट करके दोबारा JPC कमिटी को इमेल कैसे कर सकते हैं तो आप दोबारा अपना इमेल आईडी मनाएं इसके लिए आपको Google इसमें जाना है Google में जाने के बाद उपर जो आपका नाम या फोटू है वहाँ टच करना है फिर उसके बाद यह जो तीर का निशान नजर आ रहा है यहाँ पर टच करना है यहाँ पर टच्च करने के बाद ये add another account यहाँ पर टच्च कीजिए फिर आपके सामने ये नीचे इस तरह से आएगा create account यहाँ टच्च कीजिए और यहाँ टच्च करके my personal use या business use आप कुछ भी कर सकते हो अब यहाँ आपका first name के अंदर आप अपना नाम दाल दीजिए सरनेम optional है next कीजिए फिर आपकी date of birth तारिख महिना और साल ये दालने के बाद नीचे gender में male और female आप select कीजिए फिर उसके बाद इसको next कर दीजिए यहाँ आपको email id के कुछ option देगा आप वो option select कर सकते हो जो आपको नाम रखना है id या फिर आप create your own gmail address यहाँ पर touch कीजिए और आप अपने तोर पर अपना gmail id बना सकते हो आपका नाम यर वगेरा दाल कर आप अपना खुद का id भी बना सकते हो फिर next कर लिजिए password create करना है password में आपको याद रखना है कि पहला letter capital फिर उसमें एक character चाहिए और एक digit चाहिए add rate इस्तेमाल करके आप अपना year दाल दीजिए फिर इसको rest कीजिए फिर इस तरह से आएगा इसको scroll up करके yes I am in कीजिए फिर यहां आपका review देगा आपका नाम email id उसको ok कर दीजिए फिर इस तरह से आएगा terms इसको agree कीजिए agree करने के बाद आपका account जो है create हो जाएगा अब आपका नया account create हो चुका है password अच्छे से लिख कर रख लीजिए अब आपको वापस back हो जाना है gmail पर आना है gmail open करना है फिर उपर यह जो आपका gmail id या photo है उसको touch करना है यहां यह आपका नया id आ चुका है इसको select कर लेना है इसको select करने के बाद फिर back जाएजिए और whatsapp पर जो link है उसको open कीजिए फिर gmail open हो जाएगा gmail उपर होने के बाद वो message आएगा इसको थोड़ा नीचे कीजिए तो यह जो from है यहां पर touch कीजिए तो आपका नया email id जो है आ जाएगा उसको select कीजिए उसको select करने के बाद आप फिर अपना sincerely के नीचे अपना नाम लिख कर दोबारा JPC committee को email send कीजिए तो इस तरह से आप नया account create करके JPC committee को भेज सकते हैं तो ज्यादा से ज्यादा लोग अगर अपने account को recreate करें नया account बनाए तो हमारी तादा दुगनी हो सकती है इसलिए इस वी activities